हेलो दोस्तों, एक बार फिर आप सभी को स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग एक बार फिर से cgl 2023 के tier 1 के 18 July 2023 के 3rd shift, 3rd shift के मैथ के पेपर को आज हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। टोटल 25 के 25 सवालों को हम लोग एग्जाम ओरिएंटेड वे में सॉल्व करेंगे और जानेंगे कि पेपर का लेवल कैसा है। हर एक क्वेश्चन को एकदम बेसिक से हम लोग क्लियर कर देंगे। अगर आप स्टार्टिंग भी अभी ही किए हैं मैथ का प्रिपरेशन, फिर भी आपके लिए को आसानी से यह सेशन समझ में आए, क्योंकि हम बेसिक से आपको क्लियर सभी क्वेश्चन को करते चलेंगे। तो आप इस 25 के 25 क्वेश्चन को आराम से देखिएगा, आपके लिए वीडियो काफी ही बेनिफिशियल होने वाला है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो अवश्य ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम cgl के आने वाले सारे शिफ्ट का सॉल्यूशन हम इस चैनल पे करवा करवाने वाले हैं। और 18 July से पहले जितने भी शिफ्ट हुए हैं सारे शिफ्ट का सॉल्यूशन अभी तक हमने करवा करके चैनल पे अपलोड कर दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो अवश्य ही जाकर के सारे वीडियो को देख ले। चलिए हम लोग चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। देखिए पहला सवाल हमारा है ज्योमेट्री से है। कहा गया है ट्रायंगल पी क्यू आर एक वृत्त में उत्कीर्णित एक समबाहु त्रिभुज है। मतलब एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल के अंदर क्या है, एक सॉरी एक सर्कल है, सर्कल के अंदर क्या है, एक ट्रायंगल है। ट्रायंगल क्या है, पी क्यू आर, एक समबाहु त्रिभुज। पता है आपको समबाहु त्रिभुज के हर एक एंगल कितना होता है, 60 डिग्री का होता है। आगे कहा गया है एस जो है चाप क्यू आर पर कोई बिंदु है, एस जो है क्यू आर पे कोई बिंदु है, एस यहाँ पर होगा, क्यू आर का छोटा चाप है उस पर कोई एक बिंदु है। पूछा गया है angle P S Q, angle देखिए पी एस क्यू, इस एंगल का मान निकालना है। देखिएगा ये जो है पी क्यू एक कॉर्ड बन रहा है, ठीक है। कॉर्ड पे अगर कहीं भी हम सर्कल पे एंगल बनाते हैं वह एंगल क्या होगा, हमेशा इक्वल होगा। ध्यान से देखिएगा ये जो एंगल बन रहा है एक सेम ही कॉर्ड पी क्यू से बना हुआ है, ये भी एंगल, मतलब ये एंगल और ये एंगल क्या होगा, इक्वल होगा। मतलब ये एंगल 60 डिग्री है तो ये भी एंगल क्या होगा, 60 डिग्री होगा। सिंपल था, सिर्फ कॉन्सेप्ट पे बेस्ड था, कॉन्सेप्ट क्लियर था तो आप इसको सेकंडों में सॉल्व कर सकते थे। मतलब आंसर ऑप्शन नंबर 1 होगा। क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर 2 काफी ही शानदार सवाल है। कहा गया है 1500 मीटर की एक रेस में एक्स वाई को 100 मीटर, 100 मीटर से हराता है, जेड को 240 मीटर से हराता है, तो उसी रेस में वाई जेड को कितनी दूरी से हराएगा। देखिए 1500 मीटर को तय करने में एक्स को जितना समय लगता है उतना ही समय वाई को कितना लगेगा, 1400 मीटर दूरी तय करने में वाई को मिलेगा। उतना ही समय जेड कितना दूरी तय कर पाएगा, मतलब 1500 माइनस दो सौ चालीस करेंगे कितना हो जाएगा, ये 1300 यानी बारह सौ साठ, बारह सौ साठ मीटर की दूरी तय कर, तय कर पाएगा उतना ही में जेड। आगे का है क्वेश्चन में जेड वाई जो है, जब वाई अगर 1500 मीटर दौड़ लेता है तब जेड कितना मीटर दूरी दौड़ पाता होगा। तो देखिए क्या करना है, इसको, इसको हम 1500 बनाएंगे, 1500 कैसे आएगा, हम इसको 15 से मल्टीप्लाई करके 14 से डिवाइड कर लेंगे। इसको भी वही करेंगे, 15 से मल्टीप्लाई और 14 से डिवाइड, तो ये हो जाएगा 1500 मीटर जब वाई दूरी तय करता है तब जेड कितना होगा, चौदह नमा एक सौ छब्बीस, मतलब नब्बे, पंद्रह नंबर कितना होगा? तेरह सौ पचास, पैंतीस सौ, सॉरी तेरह सौ पचास मीटर उतना ही समय में जब वाई पंद्रह सौ मीटर दूरी तय करता है तो जेड कितना दूर पता है? तेरह सौ पचास। कितने दूरी से हराएगा? तो एक सौ पचास मीटर ये कम दौड़ेगा, तो कितना होगा? एक सौ पचास मीटर की दूरी से वाई जो है जेड को हराएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री को समझते हैं। सिंप्लीफिकेशन का सवाल है, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय, देखिए ब्रैकेट दिया हुआ। सबसे पहले क्या करते हैं, बोर्ड अप्लाई करेंगे हम लोग, पहले ब्रैकेट के अंदर वाले को इस दोनों को सॉल्व करेंगे। ठीक है, ब्रैकेट के अंदर वाले को सॉल्व करेंगे तो देखिए पहले ऑफ होगा, मतलब पच्चीस को बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ, तीन सौ को तीस से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा ये दस। और ये देखिए माइनस है, फिर इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, पहले ऑफ होगा, मतलब पाँच को हम एक सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे छह सौ पच्चीस और पाँच का पावर चार है, मतलब ये भी कितना होगा छह सौ पच्चीस, मतलब दोनों काट के कितना हो जाएगा एक, मतलब पच्चीस प्लस दस पैंतीस माइनस एक चौंतीस, ऊपर में कितना इक्यावन डिवाइडेड बाय चौंतीस, मतलब सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह दूनी, तो इसमें तीन बट्टे दो आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए, वह छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे आठ सौ अट्ठासी में जोड़ने पर प्राप्त संख्या पैंतीस से, से पूरी तरीके से विभाजित हो। देखिए कोई भी संख्या पैंतीस से विभाजित होगा, इसका मतलब क्या होगा, संख्या सात से, और वह संख्या क्या होगा, पांच से विभाजित होगा। देखिए क्वेश्चन को कुछ भी नहीं करना है, सेकंडों में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं बिना कुछ किए हुए। देखिए कोई भी संख्या पांच से विभाजित है, इसका मतलब क्या होगा, उसका यूनिट डिजिट या तो जीरो होगा या तो उसका यूनिट डिजिट क्या होगा, पांच होगा। यूनिट डिजिट जीरो और यूनिट डिजिट या तो पांच होगा। देखिए आठ सौ अट्ठासी में ऑप्शन के साथ खेलिए, देखिए ऑप्शन चार में अगर हम बीस जोड़ेंगे तो क्या यूनिट डिजिट का जीरो पांच आएगा, नहीं आ पाएगा, तो चार एलिमेंट हो जाएगा। अगर हम तेईस जोड़ेंगे तो यूनिट डिजिट जीरो पांच आएगा, नहीं आएगा, तीन एलिमेंट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो को देखिए इक्कीस जोड़ेंगे तो क्या यूनिट डिजिट जीरो पांच आएगा, नहीं आएगा, ऑप्शन नंबर टू भी एलिमेंट हो जाएगा। देखिए बाईस को जोड़िएगा यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा, जीरो, इसका मतलब ये नंबर पांच से विभाजित है। इसका मतलब तीनों ऑप्शन को एलिमिनेट कर करके आप इसको सेकंडों में सॉल्व कर सकते थे एग्जाम में। इस तरह से ही आप एग्जाम में इसको सॉल्व करेंगे ताकि आपका समय बचे और टफ क्वेश्चन में अपना समय दे सके, ताकि आप पूरे के पूरे सवालों को सॉल्व करने में आपको आसानी होगी। क्वेश्चन नंबर पांच को देखिए, सांख्यिकी का सवाल है, कहा गया है एक ट्रॉफी कंपनी ट्रॉफी कंपनी को दो अलग अलग फ्लेवर का एक्स और वाई फ्लेवर की तैयार करता है। चार वर्ष की अवधि में इस तरह सभी का डाटा दिया हुआ है। क्वेश्चन सीधा पढ़िए, क्वेश्चन में कहा गया है सत्रह दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह में फ्लेवर एक्स के औसत उत्पादन। देखिए दो हज़ार सत्रह और अठारह में फ्लेवर एक्स का एक्स कितना है सत्रह में बीस और वाई में भी कितना है बीस, चालीस, चालीस का एवरेज कितना हो जाएगा बीस, मतलब बीस। और कहा गया है उन्नीस और बीस में वाई के उत्पादन के अंतर, तो वाई के उन्नीस बीस में देखिए वाई कितना है बत्तीस और ये कितना है बीस, कितना हो गया बावन, बावन का एवरेज करेंगे दो से डिवाइड करेंगे छब्बीस, दोनों का अंतर कितना है छः, छः पैकेट का अंतर है। एक पैकेट में आपको बता दिया है हजार है, तो मतलब कितना आंसर होगा छह हजार, छह हजार का अंतर आएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए, ट्रिगोनोमेट्री का काफी ही शानदार सवाल है, लेकिन आप इस तरह के सवालों को आप अगर प्रीवियस ईयर हमारे चैनल पे अगर सॉल्व किए हैं क्वेश्चन को इसको आप एक सेकंड में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ थीटा का वैल्यू पुट करके हम आपको सॉल्व करना सिखाए हैं सिखाए हैं। थीटा का वैल्यू यहाँ पर जीरो या फिर नाइन्टी कुछ भी पुट कर लीजिए, तो ये आपका वन आ जाएगा, ये भी आपका वन आ जाएगा और ये पार्ट आपका जीरो हो जाएगा, मतलब बचेगा बारह प्लस अट्ठारह मतलब तीस, मतलब तीस आपका ऑप्शन नंबर चार में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दिया कीजिए। क्वेश्चन नंबर सात को देखेंगे, 120 मीटर कपड़े का मूल्य छियानवे सौ रुपया है, तो पूछा गया है एक सौ सैंतालीस मीटर का मूल्य ज्ञात करना है। देखिए 120 मीटर मतलब एक मीटर का कॉस्ट कितना हो जाएगा आपका, एक मीटर का कॉस्ट आपका आ जाएगा अस्सी रुपया, तो एक सौ सैंतालीस मीटर का कॉस्ट निकाल दीजिए, अस्सी से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका आ जाएगा आठ सौ छप्पन का छः, पाँच और चौदह आठ एक सौ बारह, पाँच एक सौ सत्रह, मतलब ग्यारह हजार सात सौ साठ ऑप्शन नंबर दो में दिया है। काफी ही इजी क्वेश्चन है, इस तरह क्वेश्चन को आप दस से पंद्रह सेकंड में सॉल्व करना चाहिए। देखिए आई क्वेश्चन में कहा गया है एक कैनवास के छह इकाई त्रिज्या और आठ इकाई त्रिज्या वाला एक शंक्वाकार तंबू बनाया जाता है, तो तंबू बनाने के लिए कितना कैनवास की आवश्यकता होगी। देखिए एक शंक्वाकार कैनवास बनाने के लिए तो इसका इस पे कितना कपड़ा लगेगा, मतलब इसका जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा वही उतना कपड़ा लगेगा। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल का शंकु क्या होता है, पाई आर एल, एल क्या है, तिरछी ऊंचाई है। तो तिरछी ऊंचाई कैसे निकालते हैं, तिरछी ऊंचाई मतलब ये अगर हमको निकालना है तो रूट अंडर क्या करेंगे, आर स्क्वायर रेडियस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर करते हैं। देखिए पाई का वैल्यू लिखिए ट्वेंटी टू बटे सेवन, रेडियस आपका छह दिया हुआ है, तिरछी ऊंचाई हम निकालेंगे आठ का स्क्वायर प्लस छह का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक सौ, रूट में रखेंगे तो ये हो जाएगा आपका दस, ठीक है, यानी कि साठ, साठ को बाईस से मल्टीप्लाई कीजिए, उसको सात से डिवाइड किया, फिर ऐसे लिखिए थ्री पॉइंट वन फोर, इसको दस से मल्टीप्लाई इकतीस पॉइंट चार को छह से मल्टीप्लाई कीजिए, छह चौका चौबीस, दो छः दो आठ और छः त्रिक अठारह, मतलब एक सौ अट्ठासी पॉइंट फोर के अराउंड में आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर तीन में दिया है, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट हुआ। क्वेश्चन नंबर नौ में देखेंगे, एक घड़ी को दो हजार में बेचने पर एक दुकानदार को बीस प्रतिशत की हानि होती है, मतलब दो हजार रुपया में अगर बेचता है बीस परसेंट हानि का मतलब कितना हो जाएगा, मतलब बीस को फ्रैक्शन में लिखेंगे बीस परसेंट को एक बट्टे पाँच, मतलब पाँच रुपये के सामान को चार रुपये में बेचा जाता है, मतलब चार का वैल्यू दिया है बीस हजार, मतलब सॉरी दो हजार, तो ये कितना हो जाएगा पाँच, तो पाँच सौ इंटू पाँच कर लेंगे तो उसका कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा पच्चीस सौ रुपया, पच्चीस सौ रुपया कॉस्ट प्राइस है। तो अगर कहा गया तीन हजार में बेचते हैं तो कितने का लाभ होगा, तो लाभ कितने का होगा पाँच सौ, पच्चीस सौ के सामान को तो कितना हो जाएगा एक बटे पाँच इंटू हंड्रेड, मतलब बीस प्रतिशत का लाभ होगा। समझ गए होंगे। देखिए इस तरह सवाल को आप इसे सॉल्व कर सकते हैं कम समय में। क्वेश्चन नंबर दस को देखेंगे, एक निर्वाचन क्षेत्र की निर्वाचक निर्वाचक नामावली में शामिल कुल लोगों में से पच्चीस सॉरी पचासी परसेंट चुनाव के दौरान अपने मत का प्रयोग करता है। मतलब अगर पहले अगर हजार आदमी था तो हजार में से सिर्फ पचासी परसेंट ही लोग अपने मत का प्रयोग करते हैं और डाले गए मत में से दस प्रतिशत क्या है कि अवैध है, मतलब नाइन्टी परसेंट ही क्या होगा वैलिड वोट है। यदि मतदाता सूची में तीन लाख लोग सम्मिलित थे, तो धर्म को मिला है एक सौ सैंतीस वैध मत प्राप्त किए गए हैं, तो धर्म को वैध मतों की कुल संख्या के कितने प्रतिशत प्राप्त हुए? देखिए धर्म को एक लाख सैंतीस हजार सात सौ वैध मत प्राप्त हुआ है, तो वैध मत पड़े कितना? देखिए तीन लाख तो वैध मत थे, तो वोटर, वोटरों की संख्या थी, उसमें से पचासी परसेंट क्या हुआ सिर्फ सम्मिलित हुआ, और पचासी प्रतिशत में से क्या है कि नब्बे प्रतिशत ही क्या हुआ कि वैलिड वोट पड़े हैं। ये टोटल वैलिड वोट हो गया और इसको इतना मिला है, यही निकालना है आपका प्रतिशत, ज्यादा बिना किसी सॉल्यूशन किए हुए। देखिए आप कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए दो दो चार जीरो चार जीरो काटिए, एक दो तीन और एक चार जीरो कैंसिल। देखिए इस दो जीरो से एक दो जीरो कैंसिल, ठीक है। प्रतिशत में निकालना है इसको आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई भी करेंगे, ठीक है। देखिए आप पहले इसको नौ से काट लीजिए, देखिए नौ से काटेंगे कितना हो जाएगा, नौ एकम नौ, चार नौ पाँच पैंतालीस, नौ तिया सत्ताईस, एक सौ तिरपन आया। एक सौ तिरपन देखिए आप तीन से एक बार काटिए इक्यावन हो जाएगा, सताईस का सत्तर पच्चीस पचासी, सतिया इक्यावन, मतलब तीन सौ ऊपर में हो जाएगा, तीन सौ बट्टे पाँच, मतलब तीन सौ बट्टे पाँच को हम क्या लिखेंगे साठ प्रतिशत, मतलब साठ प्रतिशत क्या हुआ कुल वैध वोटों को सात प्रतिशत क्या है धर्म को मत मिले हैं, ठीक है। ज्यादा बिना ज्यादा कैलकुलेशन किए हुए डायरेक्ट आप इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में देखेंगे, एक ट्रेन सत्रह किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही है और समान दिशा में चौंतीस किलोमीटर की चाल से चल रही दूसरी ट्रेन को 25 सेकंड में पार करती है। दोनों की संयुक्त लंबाई, दोनों ट्रेनों की संयुक्त लंबाई को मीटर में ज्ञात करना है। देखिए दोनों ट्रेन की संयुक्त लंबाई आपको निकालना है, तो देखिए दोनों का पहले तो इक्विवेलेंट स्पीड कितना होगा, अगर समान दिशा में जा रहा है तो दोनों का जो स्पीड का डिफरेंस लेंगे तो डिफरेंस कितना हो जाएगा आपका 36 किलोमीटर पर आवर। इसको मीटर पर सेकंड में क्या करेंगे, पांच इंटू अठारह। हमको डिस्टेंस निकालना है, समय से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब पच्चीस सेकंड, अठारह दूनी छत्तीस, पचास इंटू पाँच मतलब कितना होगा दो सौ पचास मीटर। दोनों को क्या है संयुक्त लंबाई है, दो सौ पचास मीटर आपका संयुक्त लंबाई दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर बारह को देखेंगे, किन्हीं दो प्राकृतिक संख्याओं के अंतर का वर्ग, मतलब अगर दो प्राकृतिक संख्या x और y है, इसका अंतर का वर्ग अगर तीन सौ चौबीस है, आगे कहा गया जबकि दी गई संख्याओं का गुणनफल मतलब x इंटू वाई करते हैं तो एक सौ चौवालीस आता है। तो पूछा गया है तो इन दो संख्याओं के वर्गों का धनात्मक अंतर मतलब x square minus y square का वैल्यू आपको निकालने के लिए कहा गया। देखिए x माइनस वाई को निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, ये चल जाएगा रूट इधर आ जाएगा, मतलब हो जाएगा आपका ये अठारह। देखिए दो संख्याओं का, दो ऐसी संख्या लीजिए जिसका दोनों का अंतर कितना है अठारह है और दोनों को मल्टीप्लिकेशन कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस। देखिए एक चौबीस और छह को करेंगे अठारह आएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका एक सौ चौवालीस आएगा। ऐसे आपको क्लिक दिमाग में हो रहा है ऐसे कर लीजिए, या फिर दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व करके भी एक्स और वाई का मान निकाल सकते हैं। अब इसका वैल्यू इसमें डायरेक्ट पुट कर लीजिए। देखिए x square minus y square निकालने के लिए क्या लिखेंगे, दोनों का सम इंटू मतलब एक्स प्लस वाई इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आप आसानी, एक्स माइनस वाई ऐसे लिख सकते हैं, मतलब तीस इंटू दोनों का डिफरेंस कितना है अठारह, मतलब तीस इंटू अठारह कितना होगा पाँच सौ चालीस, तो पाँच सौ चालीस आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखेंगे। थर्टीन में है डी और ई ट्रायंगल ए बी सी की भुजाएँ, देखिए ट्रायंगल एक ए बी सी, देखिए ए बी सी की भुजाएँ पर ए बी और ए सी पर इस प्रकार है कि देखिए ए बी पर क्या है आपका डी है और ए सी पे क्या है आपका ई है। इस प्रकार है कि डी ई जो है बी सी के समानांतर है। देखिए डी ई जो साइड है ये और ये क्या हो जाएगा आपका समानांतर है। ए डी और डी बी का रेशियो दिया है सात, ए डी मतलब ये हो गया आपका अगर सात है तो ये यूनिट कितना हो जाएगा इसका नौ यूनिट है। अब कहा गया यदि सी डी और बी, देखिए सी डी आपका ये हुआ और ये आपका बी है, ठीक है, बी एक दूसरे को एफ पर प्रतिच्छेद करता है तो ये आपका पॉइंट हो गया एफ। तो कहा गया है ट्रायंगल डी ई एफ, देखिए ट्रायंगल, एक सेकेंड आप देखेंगे ट्रायंगल डी ई, सॉरी ये ई है आपका डी ई एफ और ट्रायंगल सी बी एफ, देखिए सी बी एफ, इस ट्रायंगल के क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है। तो आप एक चीज देखिएगा पहले, देखिए सबसे पहले आपको देखना है क्या, देखिए ट्रायंगल ए ई और डी को देखेंगे, इस ट्रायंगल और बड़े वाले ट्रायंगल ए बी सी को देखेंगे तो ये दोनों क्या होगा एक दूसरे के सिमिलर हो गए। मतलब सिमिलर क्यों होगा क्योंकि पता है आपको दोनों का बेस क्या है एक दूसरे के पैरेलल है। देखिए ये एंगल और ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल, या फिर ऐसे ही बोल सकते हैं, दोनों पैरेलल है तो ये दोनों इक्वल होगा। और देखेंगे दोनों में ये क्या है कॉमन एंगल है, मतलब दोनों ट्रायंगल अगर क्या होगा सिमिलर होगा, दोनों ट्रायंगल अगर सिमिलर है दोनों ट्रायंगल का जो कॉरेस्पॉन्डेंस साइड का रेशियो होगा वो भी क्या होगा आपका इक्वल होगा। मतलब हम कहें अगर ए डी बट्टे ए बी, ए डी बट्टे A B is equal to D E बट्टे हम बी सी बोल सकते हैं, ठीक है। दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग बेस का भी रेशियो क्या होगा इक्वल होगा। आपको पता है ए डी अगर सात है, ए डी अगर सात है तो ए बी कितना होगा, ये नौ है तो कितना हो जाएगा सोलह, मतलब आपका डी ई रेशियो बी सी आपका कितना आ जाएगा सोलह आ जाएगा। अब देखेंगे ट्रायंगल हम देखेंगे डी ई एफ और बी सी एफ दोनों भी क्या होगा, ये भी दोनों क्या होगा सिमिलर ट्रायंगल होंगे। सिमिलर क्यों होंगे देखेंगे तो ये और ये, देखिए ट्रायंगल ये एंगल और ये एंगल दोनों क्या होगा ये इसके इक्वल होगा और ये इसके इक्वल, क्योंकि क्या पता है आपको दोनों क्या है, ये ये दोनों क्या है आपका पैरेलल है। पैरेलल क्या होगा अल्टरनेटिव एंगल क्या होता है दोनों का इक्वल होता है, ठीक है। तो इस कारण से क्या होगा दोनों ट्रायंगल भी क्या होगा आपका सिमिलर होगा। सिमिलर जब दो ट्रायंगल होगा दोनों ट्रायंगल का जो एरिया का एरिया का रेशियो होगा वह कॉरेस्पॉन्डेंस साइड के स्क्वायर के इक्वल होगा। मतलब डी एफ का एरिया, ठीक है, डी एफ का एरिया और सी एफ का एरिया क्या होगा कॉरेस्पॉन्डेंस साइड के स्क्वायर के इक्वल होगा। मतलब इसी के हम स्क्वायर कर देंगे तो आपका दोनों का एरिया का रेशियो आ जाएगा, ठीक है। तो मतलब उनचास रेशियो दो सौ छप्पन आपका आ जाएगा। इस तरह से ये आपका थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल बेस था, लेकिन ये अगर कॉन्सेप्ट क्लियर था या तो ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा मॉडरेट था, लेकिन ये आपको आसान था, थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग था अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता तो। देखिए कहा है क्वेश्चन में कौन सा कथन असत्य है। देखिए असत्य का मतलब क्या है, देखिए आपको फार्मूला अगर क्लियर होना चाहिए, मतलब cosec square A minus one is equal to cot square होता है, ये इक्वेशन सही है। देखिए कॉस इंटू सेक वन होगा, मतलब क्या है कॉस का अपोजिट सेक होता है, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आंसर वन आएगा। देखिए ऑप्शन नंबर फोर में साइन इज इक्वल टू क्या होता है टेन ए इंटू कॉस ए हो सकता है। देखिए साइन टेन को हम क्या लिखेंगे साइन बट्टे कॉस ए और ऊपर में भी कॉस ए कॉस कैंसिल बचेगा आपका साइन ए, तो ये भी आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर तीन क्या है, इनकरेक्ट है। देखिए क्या होगा, ये गलत स्टेटमेंट है। यहाँ पर क्या होगा, sec square A, sec square A minus one होता है, ठीक है, ये तब equal to tan square A होता है, लेकिन ये क्या है थर्ड में इनकरेक्ट है, मतलब ऑप्शन आपका थ्री सही होगा। देखिए हमारा अगला सवाल पंद्रह नंबर है, कहा गया यदि ट्रायंगल एक्स वाई जेड, देखिए ट्रायंगल एक एक्स वाई जेड है, एक्स वाई का लेंथ फोर दिया है और एक्स जेड का लेंथ फाइव दिया है। कहा गया क्यू वाई जेड पर एक ऐसा बिंदु है, क्यू वाई जेड पे एक ऐसा बिंदु है कि एस क्यू जो है, मतलब एक एस क्यू लाइन है जो एंगल एक्स को समद्विभाजित करता है, मतलब इसको दो इक्वल पार्ट में विभाजित करता है। तो देखेंगे एक्स वाई क्यू और एक्स क्यू जेड दोनों क्या होंगे, सिमिलर ट्रायंगल होंगे। सिमिलर ट्रायंगल होंगे तो क्या कॉरेस्पॉन्डेंस साइड के का जो लेंथ का जो रेशियो होगा वही कॉरेस्पॉन्डेंस दोनों साइड के रेशियो के इक्वल होगा, मतलब X Y is equal to क्या हो जाएगा, X Z is equal to Y Q, वही क्या हो जाएगा क्यू जेड के इक्वल होगा। हमें एक्स क्यू बटे वाई जेड ही हमें पूछा गया है, तो एक्स वाई का लेंथ फोर है और एक्स जेड का लेंथ फाइव है, तो मतलब फोर रेशियो फाइव आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सोलह में है, एक सीलिंग फैन का अंकित मूल्य बयालीस सौ रुपया है और दुकानदार इस पे पांच प्रतिशत की छूट देता है, यदि उसका लाभ प्रतिशत कितना है, चौदह प्रतिशत का है, तो पंखे का क्रय मूल्य निकालना है। सिंपल सवाल है, बेसिक से सॉल्व कीजिए। देखिए बयालीस सौ रुपया का अंकित मूल्य है, पांच प्रतिशत छूट का मतलब कितना हो जाएगा, पंचानवे प्रतिशत पे इसको बेचता है। फिर क्या है, चौदह प्रतिशत का लाभ है तो सीपी कितना हो जाएगा, एक सौ चौदह से डिवाइड करिए, सौ से सौ कैंसिल, उन्नीस छक्का एक सौ चौदह, उन्नीस पाँच पंचानवे, छः सत्ते बयालीस, सात सौ इंटू पाँच मतलब पैंतीस सौ आपका ऑप्शन नंबर तीन में दिया है, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट हुआ। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में कहा गया है पंचानवे सौ रुपया की राशि पर साधारण ब्याज की आठ प्रतिशत की साधारण ब्याज दर से कितने वर्ष में प्राप्त मिश्रधन कितना हो जाएगा, ग्यारह हजार सात सौ अस्सी। देखिए पंचानवे सौ रुपया से कितना मतलब वर्ष में ग्यारह हजार सात सौ अस्सी, मतलब आपका जो एस आई कितना आ गया है आपका, देखिए पंचानवे से पाँच सौ मतलब कितना हो जाएगा पाँच सौ, और ये हो जाएगा बाईस सौ अस्सी रुपया, बाईस सौ अस्सी रुपया कितने वर्षों बाद हो जाएगा। तो देखिए पंचानवे का आठ प्रतिशत कितना हो जाएगा, मतलब आठ से तो आठ पंचे चालीस, नौ आठ छः बहत्तर, चार छिहत्तर, मतलब एक वर्ष में सात सौ साठ रुपया इंटरेस्ट है, तो कितने वर्षों में बाईस सौ अस्सी हो जाएगा, तो कितने वर्ष में हो जाएगा, तो तीन वर्ष में, तीन वर्ष में कितना हो जाएगा बाईस सौ अस्सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन में दिया है। तीन, तीन कैसे आएगा, तो बाईस सौ अस्सी को सात सौ साठ से डिवाइड कर लीजिए, मतलब तीन वर्ष में बाईस सौ अस्सी इसका ब्याज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह में देखेंगे समय और कार्य का सवाल है, ए और बी किसी कार्य को दस दिन में कर लेता है, ठीक, बी और सी उसी कार्य को बारह दिन में कंप्लीट करता है और सी और ए उसी कार्य को छह दिन में पूरा करता है, तो ए अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा। देखिए हम क्या करेंगे, तीनों का एलसीएम ले लेंगे, तो तीनों का एलसीएम कितना हो जाएगा साठ, साठ ए और बी की क्षमता कितनी हो जाएगी छह, बी प्लस सी की क्षमता कितनी हो जाएगी पांच और सी प्लस ए की क्षमता कितनी हो जाएगी दस। हमसे क्या पूछा गया है कि ए अकेले उस काम को कितने दिन में कर लेगा, देखिए तीनों की क्षमता कितनी हो जाएगी, तीनों को हम जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, पंद्रह छह इक्कीस, इक्कीस क्या है तो दोनों सब दो दो बाईस को हम दो से डिवाइड कर देंगे तो तीनों A plus B plus C की क्षमता इक्कीस बट्टे दो है। पूछा गया है ए अकेले उस काम को कितने दिन में कर लेगा, मतलब हम बी और सी की क्षमता को हटा देंगे तो एक क्षमता आ जाएगी, मतलब ए की क्षमता कितनी हो जाएगी इक्कीस बट्टे दो माइनस पाँच, मतलब कितना हो जाएगा ग्यारह बट्टे दो। ए की क्षमता ग्यारह बट्टे दो है तो साठ यूनिट काम कितना समय करेगा, तो मतलब ग्यारह बट्टे दो से इसको डिवाइड कर लीजिए, मतलब एक सौ बीस बट्टे ग्यारह ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, देखिए अलजेब्रा का बहुत ही शानदार सवाल है। एक्स प्लस वन बट्टे एक्स का वैल्यू फाइव दिया हुआ है, एक्स का वैल्यू ग्रेटर देन वन है, कहा गया x power eight minus one बट्टे एक्स पावर एट का मान क्या होगा। देखिए इसको निकालने के करना पड़ेगा आपको x plus x power four plus one बट्टे x power four into x power four minus one बट्टे एक्स पावर फोर आपको निकालना है। अगर ये भी इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस वन बट्टे x square into x square plus one बट्टे एक्स स्क्वायर आपको पहले निकालना होगा। देखिए आप पहले एक्स प्लस वन बट्टे एक्स दिया है तो हम एक्स स्क्वायर प्लस वन बट्टे एक्स स्क्वायर निकालेंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस माइनस दो मतलब तेईस, मतलब देखिए आप तेईस आ गया, फिर इसका वैल्यू निकालिए, फिर इसका वैल्यू निकालिए और तीनों को मल्टीप्लाई कर दिए। एक तो मेथड ये हो गया, या फिर आप देखिए ऑप्शन से भी आगे बिना कुछ सॉल्व किए हुए भी ऑप्शन को एलिमिनेट करके भी इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए जो भी आपका आंसर आएगा वह तेईस का फैक्टर होना चाहिए, मतलब तेईस का मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए। आप चेक कर लीजिए कौन कौन सा नंबर तेईस से डिविजिबल है, सभी को डिवाइड करके चेक कीजिए तो कौन सा ऑप्शन में तेईस से डिविजिबल है। देखिए इसको आप तेईस से डिवाइड कीजिएगा तो ये आपका ऑप्शन तेईस से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। तो आपको लॉन्ग डिवीजन से ही डिवाइड चेक करना पड़ेगा तेईस से। इसको भी चेक कीजिएगा तो ये भी नहीं है, इसको भी चेक किया तो ये भी नहीं है, मतलब ऑप्शन नंबर आपका चार ही एक ही जो है जो तेईस से डिविजिबल है। एक ऑप्शन को चेक कर लीजिए डिवाइड करके, उसके हिसाब से सारे ऑप्शन को एलिमिनेट करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। सबसे आसान तरीका यही है डिविजिबिलिटी का चेक करके आप आंसर निकाल सकते हैं, अन्यथा आप इसको सभी को निकालिए, सभी को मल्टीप्लाई कीजिए, मल्टीप्लिकेशन आपका टफ हो जाएगा, सभी का वैल्यू निकालना पड़ेगा, उसके बाद सभी को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सबसे आसान तरीका है इसको चेक कर लीजिए कौन कौन सा नंबर तेईस से विभाजित हो रहा है, ठीक है। इस तरह से आप इसको आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखेंगे। ए अकेले किसी काम को पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है और वह केवल पहले दो दिन और आखिरी के दो दिन कार्य करता है। शेष कार्य जो है बी द्वारा किया जाता है और वह कार्य बीस दिनों में पूरा होता है। ए और बी मिलकर के उस कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है। देखिए समय और कार्य का सबसे बेहतरीन सवाल सीजीएल में पूछा गया है। देखिए इस तरह के सवाल को देखिए, मान लीजिए हमारा टोटल काम हमारा साठ यूनिट है, ठीक है। ए अकेले काम को पंद्रह दिन में कर सकता है तो ए की क्षमता कितनी हो जाएगी, चार। अब देखिए कहा गया है ए जो है केवल पहले के दो दिन और आखिरी के दो दिन, मतलब चार दिन ही काम ए करता है, मतलब चार दिन में कितना यूनिट काम करेगा, तो सोलह यूनिट काम करेगा। काम बचा कितना, तो साठ माइनस सोलह मतलब चौवालीस यूनिट आपका काम बच गया। ये चौवालीस यूनिट कौन करता है, बी करता है, ठीक है। बी चौवालीस यूनिट काम कितने दिन में करता है, तो क्वेश्चन में आगे दिया है यह कार्य जो है बीस दिनों में पूरा होता है, तो चार दिन तो पहले ही ए कर दिया है, तो बीस दिन का मतलब कितना होगा, सिर्फ बी इसको सोलह दिन काम को किया है, मतलब सोलह यूनिट सोलह दिन में जो है चौवालीस यूनिट काम बी किया है, तो बी की क्षमता कितनी हो जाएगी, चौवालीस बटे सोलह, मतलब बी की क्षमता हो जाएगी ग्यारह बटे चार। पूछा का क्या, क्या कहा गया है, ए और बी मिलकर के काम को कितने दिन में पूरा करेगा। देखिए बी की क्षमता ग्यारह बटे चार है, ए की क्षमता चार है, तो कितना टोटल क्षमता कितना होगा, चार इसमें जोड़ लेंगे कितना हो चुका सोलह प्लस ग्यारह कितना होगा सत्ताईस बटे चार, मतलब दोनों की क्षमता कितनी हो जाएगी सत्ताईस बटे चार। तो दोनों मिलके काम कितने दिन समाप्त करेगा, टोटल काम कितना है हमारा साठ यूनिट, तो कितना हो जाएगा साठ बटे दोनों की क्षमता कितना है सत्ताईस बटे चार, चार चला जाएगा ऊपर। अब काटिए तीस से तीन से तो ये हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा आपका नौ, मतलब बीस चौका अस्सी बटे नौ, मतलब अस्सी बटे नौ, ऑप्शन नंबर एक में। देखिए अगला क्वेश्चन सांख्यिकी का है। कहा गया है दी गई तालिका एक स्कूल में पाँच अलग अलग विषयों में पाँच छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों के प्रतिशत को दर्शाती है। देखिए इस तरह के हितांश, अक्षरा, पीहू, श्रेया और राहुल पाँच छात्र हैं। अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, हिंदी और कंप्यूटर में प्राप्त अंक का प्रतिशत ये दिया हुआ है। क्वेश्चन में कहा गया है परीक्षा में हितांश का कुल प्रतिशत कितना है। देखिए हितांश को कितना मार्क्स मिले हैं, देखिए अंग्रेजी के सौ में से सड़सठ परसेंट मिला है तो कितना होगा सड़सठ। विज्ञान में कितना है एक सौ पचास में सत्तर परसेंट, मतलब एक सौ पाँच, चौसठ, सौ में चौसठ चौसठ हो गया, ये दोनों भी उतना ही होगा, मतलब इसको डायरेक्ट हम जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा एक सौ, एक सौ तीस प्लस एक सौ तीस, टोटल मार्क्स इसको इतने मिले, सभी को हम जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सड़सठ प्लस चौसठ कितना हो जाएगा एक सौ बीस, एक सौ इकतीस प्लस एक सौ पाँच, दो सौ छत्तीस, दो छत्तीस प्लस एक सौ तीस जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा तीन सौ छियासठ, तीन सौ छियासठ प्रतिशत उसको मिले हैं कितने में से, तो देखिए चार चार एक चार सौ एक सौ वाले हो गए एक सौ पचास में, मतलब पाँच सौ पचास में से तीन सौ छियासठ मिले तो कितने प्रतिशत हुए वो निकालने हैं। देखिए एक जीरो एक जीरो कैंसिल, ये दो से और ये हो जाएगा ग्यारह, पाँच पचपन, ये कितना हो जाएगा छः दूनी बारह, बहत्तर एक तिहत्तर बटे ग्यारह, डिवाइड कर लीजिए ग्यारह छह छियासठ बचेगा आपका सात, बहत्तर ग्यारह छह छियासठ, फिर बचेगा छः साठ ग्यारह पाँच पचपन, छियासठ पॉइंट फाइव पॉइंट समथिंग, इतना सारा ऑप्शन नंबर थ्री में दिया हुआ है। देखिए समय और कार्य का एक और बेहतरीन सवाल है। कहा गया है ए और बी, ए और बी जो है समान रूप से कार्य में कुशल है यदि किसी ने कोई अवकाश नहीं लिया तो प्रत्येक व्यक्तिगत रूप से तीस दिन में कार्य को पूरा कर सकता है। मतलब ए भी किसी काम को तीस दिन में कर सकता है और बी भी क्या है काम को तीस दिन में कर सकता है अगर कोई छुट्टी नहीं लेता है तो। दोनों मान लेते हैं हम पूरे काम तीस यूनिट है तो ए को कार्य करने की क्षमता एक यूनिट, बी की कार्य करने की क्षमता एक यूनिट। आगे क्वेश्चन में कहा गया यदि ए और बी ने कार्य इस, इस कार्य को एक साथ कार्य करना शुरू किया, लेकिन ए ने हर चार दिन पे, देखिए हर एक चार दिन पे ए छुट्टी पे चला जाता है और फिर क्या है बी ने है पाँच दिन पे एक दिन के छुट्टी के लिए चला जाता है। यदि दोनों एक अगस्त 2022 को कार्य करना प्रारंभ किया तो कार्य किस तिथि को पूरा होगा। देखिए ए जो है चार दिन काम साथ में करेगा, देखिए दोनों का एक दिन काम, काम करने की क्षमता कितना होगा दो यूनिट, चार दिन तो दोनों साथ में काम किया, फिर क्या हो जाएगा ए पाँचवें दिन काम छोड़ के चला जाएगा लेकिन बी काम में पाँच दिन तक लगे रहेगा, लेकिन छठे दिन क्या हो जाएगा फिर बी छोड़कर चला जाएगा लेकिन ए इस काम को करने के लिए आ जाएगा। मतलब ये छह दिन का काम आपका हुआ, छह दिन कितना यूनिट काम हुआ आठ दो दस, दस यूनिट काम कितना हुआ छह दिन में हुआ। आगे फिर देखेंगे।
देखिए ए तो यहाँ पर एक यूनिट कर दिया है, फिर क्या हो जाएगा, बी आ जाएगा। तो बी आ जाएगा तो तीन दिन और एक काम को करेगा, क्योंकि क्या एक दिन ये पहले ही कर चुका है, तीन दिन और काम ए किया तो क्या हो जाएगा, ए का कार्य दिवस आ जाएगा, मतलब चार दिन काम कर लिया ए, फिर क्या हो जाएगा, ये ए चला जाएगा, फिर अभी बी काम पे लगा रहेगा। तो बी का कितना हुआ, चार दिन हुआ। पाँचवें दिन भी क्या होगा, बी काम को करेगा, लेकिन नेक्स्ट डे क्या आ जाएगा, ए भी काम पे आ जाएगा। ठीक है, देखिए तो ए भी यहाँ पर काम पे आ गया है, लेकिन एक सॉरी बी कितने दिन काम किया, एक, तीन दिन यहाँ, चार एक पाँच, फिर क्या हो जाएगा, बी काम को छोड़ के चला जाएगा। बी का काम कितना हो गया, पाँच दिन हो गया, और छठे दिन फिर क्या हो जाएगा, एक काम पे आ जाएगा। बी काम को छोड़कर चला जाएगा, छठे दिन क्या होगा, एक काम पे आ जाएगा। देखिए कुल काम कितना हुआ, देखिए छह दिन का काम है, छह दिन के काम कितने यूनिट हुआ, देखिए छह और ये चार दस, देखिए छह मतलब हर एक छह दिन पे दस दस यूनिट काम को हो रहा है, तो तीस यूनिट काम कितने दिन में होगा, तो अठारह दिन में, अठारह दिन में आपका काम पूरा तीस यूनिट कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर काम एक अगस्त 2022 से शुरू हुआ, अठारह दिन में मतलब अठारह अगस्त 2022 को काम कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह का ये क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर तेईस को देखेंगे। राघव, राघव के अनुसार उसका वजन चौसठ से ज्यादा, देखिए चौसठ से ज्यादा मतलब पैंसठ छियासठ इस तरीके से, लेकिन चौहत्तर से का मतलब तिहत्तर तक उसका वेट हो सकता है। आगे कहा गया है उसकी बहन राघव की बात से सहमत नहीं है और वह सोचती है कि उसका वजन साठ से ज्यादा है, साठ से ज्यादा है लेकिन उनहत्तर से कम है। देखिए साठ से ज्यादा का मतलब कितना हो जाएगा, अब देखिए साठ से ज्यादा मतलब इकसठ हो सकता है, बासठ हो सकता है, ठीक है, उनहत्तर तक इसका वजन से का मतलब अड़सठ तक हो सकता है। देखिए तो यहाँ पर देखिए तो इकसठ होगा ना तो बासठ होगा, ना ही तिरसठ होगा, मतलब पैंसठ से लेकर कितना हो जाएगा अड़सठ तक इसका वजन हो सकता है, पैंसठ से लेकर के अड़सठ तक इसका वजन हो सकता है। ठीक है, दोनों को हम मिलाते हैं। तो आगे देखिए, आगे स्टेटमेंट में क्या कहा गया है, उसकी माँ का मानना है कि उसका वजन अड़सठ से ज्यादा नहीं हो सकता, मतलब अड़सठ से ज्यादा मतलब नहीं क्या, मतलब अड़सठ हो सकता है। चलिए यहाँ तक ठीक है। उसके पिता का मानना है कि उसका वजन सड़सठ से ज्यादा नहीं हो सकता है, मतलब अड़सठ तो होगा ही नहीं, मतलब पैंसठ हो सकता है, छियासठ हो सकता है और सड़सठ भी हो सकता है, इतना तक सही है। यदि वे सभी अनुमान में सही है तो राघव के मापे गए विभिन्न संभावित वजनों का औसत निकालना है, मतलब पैंसठ, छियासठ और सड़सठ का औसत निकालना है। अगर तीनों क्रमिक नंबर है तो औसत कितना होगा, बीच वाला नंबर मतलब छियासठ आपका औसत आ जाएगा और यही आपका आंसर भी है। क्वेश्चन नंबर चौबीस मतलब ये सेकंड लास्ट अलजेब्रा का सवाल है। A square plus B square plus C square equal to A B plus B C plus C. अगर ऐसा जब भी कभी भी है तो इसका मतलब सिर्फ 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 यही हुआ, A plus B plus C तीनों इक्वल है। अब तीनों इक्वल है तो मान लेते हैं तीनों का वैल्यू एक है। ठीक है, तीनों का वैल्यू एक है तो इसमें एक आप पुट कीजिए, देखिए तो कितना जाएगा, ग्यारह प्लस तेरह प्लस सत्रह कितना जाएगा, तीस और ग्यारह कितना होगा इकतालीस, ये भी इक्वल है मतलब सभी एक हो जाएगा, मतलब आपका ये हो जाएगा कितना बाईस।
सॉरी चौबीस सत्रह, चौबीस सत्रह कितना होगा इकतालीस, दोनों को डिवाइड कीजिएगा तो वन, मतलब इकतालीस बटे इकतालीस मतलब वन, चौबीस नंबर कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर पच्चीस और लास्ट सवाल है। देखिए sine five x minus twenty five is equal to cos five y plus twenty five है, जहां five x minus twenty five और five y plus twenty five न्यून कोण है, एक्स प्लस वाई का मान निकालना। देखिए दोनों कब इक्वल होगा, जब हम इसको 90 माइनस करें, इसको हम साइन को कॉस में या फिर कॉस साइन में कैसे करेंगे तो 90 डिग्री, डिग्री माइनस थीटा करते हैं तो ये हो जाएगा आपका कॉस के बराबर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर साइन है, इसको हम कॉस को साइन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखिए five x minus twenty five is equal to ninety minus हम इतना कर लेंगे तो दोनों इक्वल हो जाएगा, मतलब फाइव वाई और माइनस पच्चीस, ठीक है। हमें इसको ले जाएंगे इधर तो five x plus five y is equal to ninety minus पच्चीस और ये चल जाएगा प्लस पच्चीस में, तो आपको हो जाएगा सीधा नाइन्टी बचेगा, मतलब five common x plus y का वैल्यू कितना हो जाएगा नाइन्टी बटे फाइव, नाइन्टी बटे फाइव का मतलब कितना हो जाएगा अट्ठारह, मतलब अट्ठारह आपका correct answer option number three में दिया हुआ है। उम्मीद करते हैं आपको ये पच्चीस के पच्चीस सवाल समझ में आया होगा। अगर अभी भी कोई भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप डाउट को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दे। इस तरह।